दोस्तो नमस्कार मैं हूँ दीपक और आप देख रहे हैं यौर ऑल्लाइन पार्टनर निस डियलेड में स्टडी सेंटर बदल रहा है इसकी खबर हमने आपको सुबह दी थी और उसको बदलने के बाद क्या हो रहा है वो अभी हम लोग देखेंगे आप लोगों के कॉमेंट क माध्यम से और उस पर आगे क्या होना है कैसे होना है वो सब कुछ हम लोग यहां पर बात करेंगे और उसमें किस तरीके से अब यहां पर NIS को स्टेप लेना चाहिए और कुछ रिक्वेस्ट भी हम लोग NIS से यहां पर करेंगे तो दोस्तो सबसे पहले अगर हम लोग देख पहले दूर था और अब जो change हुआ और दूर हो गया या study center ठीक ठाक था नजदिक भी था अब change हो के और दूर हो गया यह हो गया दूसरा category तीसरा category हुआ जिनका की study center दूर था और अभी तक कोई step नहीं लिया गया चौथा category हुआ की study center अभी तक बना ही नहीं कोई अपडेट ही नहीं आया तो जो पहला केटेग्री हमने देखा जिनका कि study center मतलब study center दूर था और वहां से नजदीक हो गया चलिए उनका कोई बात नहीं है उनके लिए अच्छा हो गया आपका नजदीक था या ठीक ठाक डिस्टेंस पे था उसको और ज्यादा दूर कर दिया गया है बदल कर तो यहां पर मैं एनायस का यहां पर ध्यान आकर्सित करना चाहूंगा रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जो यहां पर एनायस में स्टडी सेंटर चेंज हो रहा है वो किस बेसिस पे हो रहा है जब यहाँ पे आज सुबह भी नोटिस आई और पहले भी नोटिस आई और यह कहा गया एनाइस के द्वारा डायेट के द्वारा लगबग सभी राज्यों की खबर हमने आपको दिखाई जहां पर यह कहा गया कि जो स्टेडी सेंटर अब चेंज हो रहा है वो आपके ब्लॉक को देखते वे हो रहा है आपके विकास खंड को देखते वे हो रहा है कि आप जिस विकास खंड से आते हैं उसी विकास खंड में आपको अब जो है study center आपका वहाँ पे जो है उसमें दिया जाएगा तो अभी अगर हम अपने यहाँ पे दोस्तों के comments देखें अपने सिख्षेकों के comments देखें तो बहुत तरह के comments हैं यह भी मैं आपको comments पे भी ले चलूँगा और उसका भी answer देने की कोशिस करूँगा कुछ comments की तो वो चीज़े यहाँ पे आ जाती है तो जिनका study center नजदीक था ठीक ठाक था या दूर था उनका और भी ज़्यादा दूर कर देने का क्या तुक बनता है तो यह चीज़े यहाँ पे जो है NIS को जरूर संग्यान में लेनी चाहिए और जल्द से जल्द इस पे action लेनी चाहिए क्योंकि बहुत जगा study center सुरू हो भी गया था एक दो class भी हो गय थे और उसके बाद study center जो है खुद से NIS के द्वारा change किया गया और उनके प्रखंड में उनके ब्लॉक में उनके विकास खंड में करने के नाम पर study center को और भी ज़्यादा दूर कर दिया गया तो यह यहाँ पे notice करने वाली बात है और इस पे जल से जल एक्सन लेना चाहिए क्योंकि यह करना क्या तुक है और क्यों यह problem हो रहा है अगर सुबह जो news हमने आपको बताई थी उसका वीडियो के description में उसका link हमने डाल दिया है अगर उसमें अगर आपने देखा होगा तो उसमें कहा गया था कि NIS को यह परिसानी हो रही है कि मतलब गौन के नाम जो है या प्रखंड के नाम अगर उसमें भी हो रहा है तो वो एक district के अंतरगत होना चाहिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा दूर पड़ दे जा रहा है और district के अंतरगत भी यहाँ पर बहुत लंबा किसी का 60 km, 70 km ऐसा हो जा रहा है तो यह चीज़ है यहाँ पर NIS को जल से जल इसको ठीक करना है और जो दूर था उसको और ज़्यादा दूर करने का यहाँ पर कोई तुकनी बनता है तो इस पर जल से जल NIS को यहाँ पर ठीक करना चाहिए इस पर action लेना चाहिए और जितने भी सिक्षकों को परिसानी हो रही है उन पर जो है यहाँ पर ध्यान देना चाहिए और अगला है ऐसे सिक्षक जिनका study center दूर बन गया है लेकिन उन पर अभी तक कोई action नहीं लिया गया है तो study center अगर दूर बन गया है कोई action नहीं लिया गया है तो जैसा मैंने study center दूर बन गया है अब और जिनका अभी तक कोई परिवर्तन नहीं है वह है किर्पया उनको भी अब और ज्यादा दूर ना बनाया जाए उनको नजदीक किया जाए और उनके विकासखर्ण में उनके block में दिया जाए और study center बदलने के नाम पर कुछ भी बदला जा रहा ऐसा ना किया जाए क्योंकि अभी उनका दूर है और अभी तक उनमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ है तो उनको परिवर्तन करके नजदीक किया जाए study center को उनके block के अंतरगत लाया जाए और जो अगर कुछ किया जा रहा है तो उनके अच्छे के लिए किया जाए ऐसा ना कि और ज़्यादा परिसानी क्रियेट कर दिया जाए यहाँ पर सिक्षकों को काफी परिसानिया हो रही है और यहाँ पर महिलाए हैं बहुत तरह तरह की परिषानिया हैं सिक्शकों को और स्कूल भी बंद यहां पर प्राइबेट स्कूल में प्र味ल्म क्या हो रहा है कि मालेज़े कि 6-7 सिक्शक हैं और सभी सिक्शक डियलेट कर रहे हैं तो यहां पर सनिवार को भी क्लासेश चल रही है तो उनका स्कूल बंद हो जा रहा है, तो सब तरह की परिसानी है, तो NIS ये लापरवाए कम से कम ना करे, और मतलब अलेड़ी इतना समय NIS ने लिया और उसके बाद भी यहाँ पे, खुद उनके सिक्षकों के ब्लॉक में नहीं दे पाया, क्योंकि अगर हम लोग कॉमेंट देखें, तो आप लोग अभी बस अपने रिफरेंस नमबर से चेक करते रहें, और देखें कि आपका NIS नमबर कहाँ पर है, NIS डेलेट सेंटर कहाँ पर है, और कहाँ पर बन रहा है, अगर अभी तक नहीं बना है, तो कोई आप लोग अब ध्यान से देखते रहें, क्योंकि लास्ट जो और तभी तक आपका बन जाना चाहिए, आप लोग रफरेंस नमबर डालके चेक करते रहें, और मुझे उमीद है कि यह जो जिनका अभी तक नहीं बना है, उनको at least NIS जो है सही डंग से करेगा, और सही डंग से उनका यहाँ पर उनको एक उनके ब्लॉक में स्टेडी सेंट देगा, चलते हैं आप लोगों का जो कॉमेंट्स हैं, वो हम लोग, मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, basically, कि उसमें क्या किया जाए, तो सर मेरे स्टेडी सेंटर घर से 65 किलोमेटर दूर है और अभी तक चेंज नहीं हुआ है, तो सर मेंने वही आपको बताया कि प्रिंस्पल वेरिफिकेशन हो चुका था, परंतु दो अवियर्तियों का नौट वेरिफाइड लिस्ट में नाम दिखा रहा है, रेफरेंस नमर डालने से इन्वैलिड बताता है, सर क्या करें, मेरी मदद कीजिए, सर आपका यह हो सकता है क्या कि जो सिक्षक थे, उनका प परणवस केंसीलेशन हुआ होगा, चाहे वो स्कूल में उसके बाद भी बहुत जगह पे वेरिफिकेशन हुई थी, और सिक्षकों की जांच हुई थी, सर आप मुझे परसनली यहां पर हमारे जो है, फेस्बूक पेज़ पर मेसेज कीजिए, मैंने यहां पर लिंक डाल दि है, और चेंज होके आपका नजदिक हो, यही हम उमीद रखते हैं, आगे है सर मेरे स्टेडी सेंटर बहुत दूर है, आउटसाइड होने के करण, डर बना रहता है गल्स के लिए, और क्लास भी आठ से चार बजे तक होता है, बहुत प्रॉबलम है, बिल्कुल यह बबली सि पहुचाएंगे, कहीं न कहीं, एना इस तक भी उतनी बात पहुचेगी, जब जो है स्टेडी सेंटर चेंज होने की बात हो रहे ती लोगों का दूर हुआ था, तो हमने काफी कोशिस की और इसका फर्क तो पड़ता है, तो कहीं न कहीं, जो है, आगी जो हमारा यहाँ पे म इन लोगों के साथ भी यहाँ पर परिसानिया हो रही है, तो एना इस को यह जल से जल एक्षन लेना चाहिए, कि दूर मतलब जब सारे ब्लॉक में बना है, तो आपको बस अपने मिस मेनेजमेन के कारण और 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 इस तरीके की प्रॉब्लम आप कर रहे हैं, जो कि बिल सेंटर करवा दो, दिनेश पटेल जी लिखते हैं, सर स्टेडी सेंटर नहीं बदला है, रवीन मुख्या लिखते हैं, सर जी हम लोग वेस्ट बंगाल से हैं, तो हमारे स्टेट का कोई अपडेट आप से नहीं आया है, सर वेस्ट बंगाल का अगर हम लोग यहाँ पर अभी far from the previous study center अर्विंद कुमार जी लिखते हैं कि मेरा study center नजदीक था अब दूर कर दिया गया है सुवोत पतेल जी लिखते हैं मेरा सर और दूर कर दिया गया है बताईए मतलब लगवक सिख्चोकों के साथ यह problem था तो और उनका और ज़्यादा दूर कर दिया गया है तो NIS यहाँ पे मतलब यह और आगी अगर update देखें तो रामिस्टवर जी लिखते हैं कि सर मेरा study center 170 km है और बस सुविधा भी नहीं है मतलब transportation भी नहीं है मैंने वहाँ के बारे में mail भी किया है लेकिन अभी तक जो reply नहीं मिला है तो यहाँ पे मैं फिर से NIS के साथ यह request करना चाओंगा कि जितने भी सर आपने रामिस्टवर जी आपने अपना जगा का नाम नहीं बताया है कि आप कहां से आते हैं तो यहाँ पे वैसे भी पूरे भारत में बहुत सारे लोगों के साथ यह problem हो रही है तो जिनको जिनको भी यह problem हो रही है उनका study center यहाँ पे change हो रहा है लेकिन दिक्कत की बात यह है कि जितने भी लोगों ने यहाँ पे comment किया है उसमें से 5% लोगी ने इस प्रगार का comment किया है कि सर दूर था और मेरा आप नजदीक हो गया है तो उनके लिए तो अच्छी बात है लेकिन लगवग 95% लोगों ने यह comment किया है कि उनका जो दूर था उससे और दूर कर दिया गया तो यहाँ पे और भी जैदा परिशान ही हो सकती है और हाँ, हमारे viewers ने यह भी comment पे पूझा था कि सर जब तक change नहीं होता है तब तक पुराने माले पे जाना है या नहीं जाना है हाँ, तब जब तक आपका change नहीं होता है तब तक आपको पुराने study center पे ही जाना है और वहीं से आपको classes करना है तो आपने देख लिया कि दोस्तों मतलब लगबग लोगों का जिनका दूर है उनके साथ अच्छा नहीं हुआ है या तो और दूर कर दिया गया या भी तक चेंज नहीं हुआ है तो मैं यहाँ पर बिल्कुल रिक्वेस्ट करना चाहूँगा और दोस्तों आप लोग भी इस वीडियो को सेयर कीजिए ज़्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँचे यह ताकि सभी न्यूज में यह सब चीज़ें आए और नियूज का भी ध्यान इससे आकर्सित हो और लो अगरी वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजी वीडियो को जरूर सेयर कीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचाईए वाटसप फेस्बुक जहां भी है उसके माध्यम से और लाइक कर दीजे अगर आपको मेरा प्रियास पसंद आता है तो अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो नीचे के रेट कलर का सब्सक्राइब बटन से वीडियो के नीचे में रेट कलर का सब्सक्राइब बटन होगा वहाँ से आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब करने के बाद बगर में बेल आइकन आएगा उसे दबा देंगे तो आ